Hey guys, welcome back to my channel PCS WARRIOR. मैं हूँ आरती, स्वागत करती हूँ मेरी यूट्यूब चैनल में, जहाँ पे मैं आपको लेकर आती हूँ बहुत ही इंटरेस्टिंग से जो फैक्ट्स, जो कि क्वेश्चंस पूछे जाते हैं एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से, वो सारा का सारा मैं यहाँ पे डिटेल बताने की कोशिश करती हूँ। सो यहाँ पे मैं स्टार्ट करती हूँ कंप्यूटर से रिलेटेड। मैंने पिछले वाले वीडियो में आपको थोड़ा बहुत इन्फॉर्मेशन दिया था कंप्यूटर के बारे में एंड उसको और डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों से क्या मतलब किस टाइप से बुलाते हैं एंड uh, जो कि मैंने पिछले वाले वीडियो में क्लियर किया है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो अभी जाके देखिए। ये पूरा का पूरा एक प्लेलिस्ट में बनाने वाली हूँ because इसमें फुल इंफॉर्मेशन कंप्यूटर से रिलेटेड जितने भी इंफॉर्मेशन है जो कि एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट है, वो सारा का सारा मैं इसमें डाल दूँगी, ठीक है। सो ये जो भी वीडियो आप देखेंगे उसके अलावा आपको अदर एग्जामिनेशन के हिसाब से, जैसे कि जियोग्राफी हो गया, हिस्ट्री हो गया एंड जीके हो गया, उसके अलावा मैथ्स के कुछ ट्रिक्स हो गए एंड अदर इम्पॉर्टेंट जो भी हैं, सो वो आपको यहाँ पे अवेलेबल हो जाएंगे। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और भी अच्छे अच्छे वीडियोस आते रहेंगे, ठीक है। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। कंप्यूटर के बेसिक का मैंने पहले वीडियो में बता दिया है, आप आई बटन में जाइए, वहाँ पे आपको दिख जाएगा। अगर नहीं तो डिस्क्रिप्शन में मैं ये लिंक डाल दूंगी, वहाँ से आप देख सकते हैं। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। कंप्यूटर का जो बेसिक है, मैंने आपको पहले बताया था कि इसको हम और क्या-क्या चीज़ और क्या-क्या हम बोलते हैं, लाइक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस होता है, डेटा प्रोसेसर होता है, प्रोग्रामेबल मशीन होता है, इंफॉर्मेशन प्रोसेस होता है, ठीक है ना। उसके आगे ये तो बहुत छोटा सा इंफॉर्मेशन है, बट इसके आगे थोड़ा सा डिटेल हम पढ़ते जाएंगे, धीरे-धीरे देखते हैं क्या है इसमें प्रोसेस। सो, चलिए आइए, मैंने इंफॉर्मेशन बताया है, कंप्यूटर का जो डेफिनेशन है वो ऑलमोस्ट आपको मैंने बता दिया है, फिर भी एक बार मैं क्लियर आउट कर लेती हूँ। ये क्या होता है, इनपुट हो इनपुट देते हैं हम किसी भी चीज़ का, अगर हम कुछ भी इनपुट देते हैं आ, उसका क्या होता है, प्रोसेसिंग होता है। प्रोसेसिंग होने के बाद हमें कुछ आउटपुट मिलता है। That is the computer का एक छोटा सा डेफिनेशन है। ओके, ये अच्छा यहाँ पे पढ़ लीजिए। It is a high speed electronic device which is a capable of performing logical and arithmetical operation. It accept data as an input from the user and process and the give a desirable output. ठीक है, इसका मैं ना जो इनपुट है, आउटपुट है, ठीक है, मेमोरी यूनिट्स वगैरह सब है, वो सारा का सारा डिटेल आगे आने वाले वीडियोस में मैं बताती रहूँगी। तो अभी हम बेसिक पढ़ते हैं, ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं यहाँ पे। आ, ओके, फर्स्ट वाले स्लाइड में मैं ये लेकर आई हूँ कि क्वेश्चंस में, सॉरी एग्जाम्स में कुछ ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जो कि समटाइम्स uh, हमारे मेमोरी में स्ट्राइक नहीं करते हैं, हम भूल जाते हैं उसको, है ना। तो ये सारे जो छोटे-छोटे पॉइंट्स हैं वो मैंने फर्स्ट आपको यहाँ पे लेकर आई हूँ। तो आप चलिए स्टार्ट करते हैं। ओके, फर्स्ट यहाँ पे है world first electronic digital computer. आपको पता है हमारे दुनिया में ऑल ओवर दुनिया, मतलब ऑल ओवर वर्ल्ड में सबसे पहला जो इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स आया था ना कंप्यूटर का, वो आ, मतलब कौन लेकर आया था, कौन सा था? That is a electronic numerical integrator and computer. Okay, ये ना वन लाइनर क्वेश्चंस पे आते हैं, फोर ऑप्शंस दिए रहेंगे एंड uh, इसमें कुछ बहुत कंफ्यूजिंग होता है sometimes, but you have to learn about it, ठीक है। So so world first electronic digital computer कौन सा है? ENIAC, ठीक है, that is electronic numerical integrator and computer. Okay, that is clear. Okay, next है India's first build digital computer. First India's का कौन सा है, ठीक है, इंडिया का फर्स्ट डिजिटल कंप्यूटर कौन सा था? That is a Siddharth. वो uh, किसने इसको बनाया था? ECI, यानी कि इनहेंस्ड कैटरेज इंटरफेस। ये क्या है, एक तरीके से कंप्यूटर का इंटरफेस है, ठीक है ना, कंप्यूटर बेस्ड इंटरफेस है, जिस जिन्होंने फर्स्ट इंडिया में फर्स्ट इसको इनॉग्रेट किया था, मतलब बनाया था, that is a Siddharth, ठीक है। ओके, नेक्स्ट हम पढ़ते हैं India's first built super computer. Obviously जब एक बार कंप्यूटर बना डिजिटल, then इसके बाद सुपर कंप्यूटर को भी लेकर आना आया गया, that is a Param. Okay, Param is made by C DAC, यानी कि ये पता है ये है ministry of electronic and information technology का, गवर्नमेंट का ही है ये एक प्लेटफॉर्म, जो कि uh, जिसने uh, मतलब जिसमें centre centre for development of advance computer जो है उन्होंने इस चीज़ को डिज़ाइन किया था, बनाया था, ठीक है ना, परम को बनाया था। ओके, नेक्स्ट है first computer was establish in main man sorry first computer was establish in main post office of Bangalore on 16 August 1986 में। uh, 1986 में बैंगलोर में फर्स्ट कौन सा कंप्यूटर हुआ था लॉन्च, मतलब सॉरी कहाँ पे हुआ था फर्स्ट जो मेन पोस्ट ऑफिस में जो कंप्यूटर को लाया गया वो कहाँ पे हुआ था? वो हुआ था बैंगलोर में। कहाँ पे? बैंगलोर में। और कौन से टाइम में? 1986 में, ठीक है, क्लियर हुआ? ओके, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। First computerise post office. Post office, post office तो बहुत है इंडिया में, बहुत सारे हैं, बट फर्स्ट ऐसा कौन सा पोस्ट ऑफिस रहा है जो कि computerised, fully computerised, that is in New Delhi. New Delhi में because uh, बहुत सारे जो कि बहुत सारे मिनिस्ट्रीज वगैरह काम करते हैं, उनके लिए कंप्यूटराइज होना बहुत ज़रूरी था ऑफिसेस को, ठीक है। नेक्स्ट है, ऐसा फर्स्ट कौन सा था जो कि हिंदी कमांड को, जिसने हिंदी कमांड के ऊपर बनाया था लैंग्वेजेस पे, यानी कि कंप्यूटर लैंग्वेज कौन सा है ऐसा जो कि हिंदी कमांड के ऊपर काम करता है, that is a Pradesh. Okay, Pradesh, Pradesh, okay okay. Sometimes इसका फुल फॉर्म भी पूछ लेते हैं, बट फिलहाल मैंने यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे सिर्फ पॉइंट्स को कवर किया है। ओके, इन 1971 सेंसस में अगर हम बात करें तो इंडिया का पहला कौन सा कंप्यूटर है जो कि सेंसस में आया था, यानी कि I B M 1401 computer was used in India, ठीक है। इंडिया में फर्स्ट टाइम I B M 1401 computer को यूज किया गया था, ठीक है ना, 1971 में। 86 में देखो क्या हुआ था ना कि 86 में सबसे पहले बैंगलोर के ऑफिस में आया था, ओके, बट उससे पहले 1971 के सेंसस में आई बी एम 1401 को यूज कर लिया गया था इंडिया में, ओके। नेक्स्ट है doctor Raj Reddy is the first Indian who got PhD in computer science. Sometimes ये भी पूछ लेते हैं, ओके। नेक्स्ट है, ऐसा कौन सा ईमेल सर्विस है, ओके, ओ, ऐसा कौन सा ईमेल सर्विस है जो कि इंडियन लैंग्वेजेस के ऊपर आ, काम करता है, that is a Syst mail. Syst mail जिस आ, किसने बनाया था, ये भी ministry of electronic and information technology के ही है, सी डैक, यानी कि centre centre for development of advance computing, ठीक है। नेक्स्ट है इंटरनेशनल लेवल पे सबसे इंडिया इंडिया का फर्स्ट इंटरनेशनल इंटरनेट सर्विस कौन सा था, that is a Montra online, okay, Montra online, India's first international internet service, okay. Next है Sikkim is the first state where telephone directly in directly is available on internet. Obviously Sikkim ने सबसे पहले, जो कि सिक्किम ने सबसे ऐसा पहला स्टेट है जिसने फर्स्ट टाइम जो टेलीफोन की जो डायरेक्टरीज होती हैं, मतलब सॉरी टेलीफोन्स का होता है, टेलीफोन को होता है, डायरेक्टली यूज़ किया था इंटरनेट के ज़रिए में, ठीक है ना। ये आपको क्लियर हुआ। ये पता है कुछ पॉइंट्स हैं जो मैं आ, मैंने सर्च किया था एंड एग्जाम्स में बहुत बार पूछे गए हैं, तो ये सारा का सारा मैं लेकर आई हूँ आपके लिए।
ठीक है, नेक्स्ट बढ़े आगे, समझ आ गया ना? ओके, ठीक है, चलिए अब जो छोटे छोटे पॉइंट्स थे वो मैंने क्लियर कर दिए। अब हम कंप्यूटर का कुछ इंट्रोडक्शन भी अब समझ लेते हैं कि आखिर कंप्यूटर का जो सॉफ्टवेयर एंड हार्डवेयर है, समटाइम्स कुछ कुछ पॉइंट्स ऐसे होते हैं जो कि हमें एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से पूछ लिए जाते हैं, तो हमें इस चीज़ को नॉलेज में लेकर आना चाहिए। ठीक है, सो देखो कंप्यूटर क्या होता है, जैसे मैंने आपको बताया ये एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन होता है। ठीक है, इस ये क्या करता है कि आपका जो जो भी आपने कैलकुलेशन के लिए दिया होता है एज एन इनपुट, है ना, एज एन इनपुट आपने कैलकुलेशन के लिए दिया होता है, वो उसको एज it is जैसा आप देंगे ना वो वैसा ही प्रोड्यूस करेगा, लाइक वैसा ही आउटपुट आपको प्रोवाइड करेगा। जैसे आपने गलत इन्फॉर्मेशन दिया वो गलत तरीके से ही इंफॉर्मेशन को वाइंड अप करके आपको प्रेजेंट करेगा। लेकिन अगर आपने इंफॉर्मेशन को सही एक्यूरेट तरीके से दिया हुआ है तो वो हंड्रेड परसेंट आपको एक्यूरेट आउटपुट ही देगा। ठीक है ना, ये क्लियर होगा। देखो आ, गलत कहने का मतलब ये नहीं है कि गलत तरीके से आपने कुछ भी डाल दिया तो वो कुछ भी दे देगा, ऐसा नहीं है। अगर आपने गलत तरीके में इन द सेंस जैसे कि आपने आउट इनपुट में कुछ भी इंफॉर्मेशन डाल दिया, ठीक है, कुछ भी टाइप कर दिया ऐसे करके वन टू थ्री फोर फाइव ऐसे कुछ भी कीबोर्ड कीबोर्ड में आपने कुछ भी टाइप कर दिया, बट उसको आप वही इनपुट आपको लाके दे देगा एज इट इज. ठीक है, अब समझते हैं कंप्यूटर सिस्टम के बारे में। सिस्टम क्या होता है? कंप्यूटर तो समझ आ गया, हमने कुछ भी इनपुट दिया तो आउटपुट हमें कुछ ना कुछ देगा ही प्रोसेसिंग होते हुए। उसके बाद हम सिस्टम को समझते हैं। सिस्टम क्या होता है? It is a set of hardware and software device which are connected to each other to solve a specific problem. Obviously ये हाथ है, ये भी हाथ है, ये अगर एक हाथ नहीं होता है तो दूसरे हाथ से काम होता है बट प्रॉपर तरीके से नहीं होता है। जब हम जब दूसरा हाथ भी साथ में मिल जाता है ना तो प्रॉपर तरीके से काम होने लगता है। ठीक है, ठीक है, प्रॉपर तरीके से काम होने लगता है। सेम ऐसे ही होता है कंप्यूटर सिस्टम के साथ। कोई सा भी हम डिजिटल का अ, अगर हम बात करते हैं ना किसी भी चीज़ का परफॉर्मेंस के लिए, तो कम से कम दो या तीन चीज़ों का होना ज़रूरी होता है। चाहे आप व्हीकल की बात कर लो, व्हीकल में क्या होता है, टायर के बिना वो चलेगा नहीं, है ना। फिर क्या होता है, स्पीड ब्रेकर के बिना आपका जो रोडवे है वो थोड़ा सा स्मूदी नहीं माना जाएगा। ठीक है, समटाइम्स ऐसे होता है। तो चीज़ों को समझने के लिए चीज़ों को एक्यूरेट तरीके से प्रोसेस करने के लिए कुछ ना कुछ टूल्स की ज़रूरत होती है जो कि एक सिस्टम का एक रूप ले लेती है, ठीक है ना। तो उसी को हम सिस्टम यानी कंप्यूटर का एक सिस्टम हो गया। ओके, अब सिस्टम में देखिए कौन कौन सा होता है, hardware soft hardware and software, ठीक है। हार्डवेयर में, ठीक है, हार्डवेयर हार्डवेयर हो गया एंड सॉफ्टवेयर हो गया, ठीक है। यहाँ पे देखिए मॉनिटर हो गया, कीबोर्ड हो गया, माउस हो गया, प्रिंटर हो गया, ये सारा का सारा क्या हो जाता है, एक सिस्टम के अंडर में आ जाता है, ठीक है। मॉनिटर में अगर हम देख आ, काम करते हैं तो वो हमारे लिए कुछ आउटपुट क्रिएट करता है। कीबोर्ड कीबोर्ड की अगर हम बात करें तो वो हमें इनपुट देता है, ठीक है। सो इसी तरीके से सिस्टम का एक काम होने लगता है, ठीक है। फिर हम बात करते हैं कंप्यूटर के हार्डवेयर्स की। अब देखो यहाँ पे हमने बात किया कंप्यूटर, उसके क्या होते हैं, कंप्यूटर में हार्डवेयर होते हैं एंड सॉफ्टवेयर होते हैं, ठीक है। अब हार्डवेयर में क्या होता है, हार्डवेयर क्या होता है, it is a set of physical and magnetic device which are used to make computers. We can see and touch these peripherals. यानी कि ऐसा हार्डवेयर का मतलब ये होता है कि हम चीज़ों को उसको हम टच कर सकते हैं, ठीक है। हम जैसे मान के चलो माउस हो गया है ना, यहाँ पे देखो हार्डवेयर में अगर देखा जाए तो out outside border of the computer system, यानी कि कंप्यूटर के बाहर जो जितनी भी चीज़ें हैं ना वो सारा का सारा हार्डवेयर हो गया। जैसे कि आ, आपके माउस हो गया, माउस के अलावा आपका जो प्लगिंग करने वाला सिस्टम होता है वो हो गया, ठीक है। सो ये सारी की सारी चीज़ें क्या हो जाती हैं, हार्डवेयर हो जाती हैं। उसके बाद हम बात करते हैं सॉफ्टवेयर की। कंप्यूटर सॉफ्टवेयर क्या होता है, it is a set of program which are write written in a computer language that is a machine binary language. These are also these are used to work on computer system. These provide instruction to various part of computer system. अब एक बात मैं ध्यान से सुनिए, जब भी हम किसी से मिलते हैं तो मान के चलो एक बंदा है जो कि है बिहार साइड का है और एक बंदा है तेलुगु साइड, मतलब तमिलनाडु साइड का है। <coughs> तो एक बंदा है बिहार का और एक बंदा है तमिलनाडु का। They don't even know how to speak each other because उनका जो लैंग्वेज है वो डिफरेंट है, तो वो एक दूसरे के लैंग्वेज को नहीं समझ पाएंगे, ठीक है। सो, ऐसे ही क्या होता है कि कंप्यूटर हमारी लैंग्वेज को नहीं समझ पाता है, हमें उसको उसी के लैंग्वेज में चीज़ों को समझाना होता है। सो, uh, उनकी लैंग्वेज क्या होती है, बाइनरी नंबर्स, मतलब बाइनरी कोड होते हैं, zero one zero one zero one one zero one zero one zero one, यानी जीरो वन के फॉर्मेट में अगर हम कोई भी चीज़ को इनपुट करते हैं तो वो कंप्यूटर को समझ आ जाता है, ठीक है। ओके, क्लियर हुआ ना ये चीज़।
ठीक है ना। ये सारी चीज़ें किसमें आ जाती है, सॉफ्टवेयर में। सॉफ्टवेयर में जैसे कि मैंने अभी बताया ना, लैंग्वेजेस के ऊपर काम हो जाता है। उसके बाद है कंप्यूटर फर्मवेयर। ये क्या होता है, सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर का एक मिक्स, मतलब मिश्रण होता है, जो कि सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर एक दूसरे को समझ सके, ठीक है ना। अब कैसे समझेंगे, जैसे आपने ब्लूटूथ लगाया, ठीक है, अब क्योंकि ये तो हार्डवेयर है, अब ये कैसे समझेगा कंप्यूटर, तो आपको हार्डवेयर को अपने जो सॉफ्टवेयर है कंप्यूटर में उसमें आपको चीज़ों को बताना पड़ेगा, एक कमांड देना पड़ेगा कि हाँ भाई हम सॉफ्टवेयर हैं, सॉरी हम हार्डवेयर हैं, हम ब्लूटूथ हैं, तो हमारा जो ब्लूटूथ का जो भी पेरिफेरल्स है उसको एक्सेप्ट करो और हमारे साथ एक कॉन्ट्रैक्ट करके चलो, ठीक है। समझ आया ना ये चीज़, ओके। तो ये कंप्यूटर फर्मवेयर्स होते हैं, ओके, जैसे कि आईपॉड, ब्लूटूथ, आईबुक, ये सारे। नेक्स्ट होता है लाइववेयर, ठीक है। लाइववेयर में क्या होता है, in term of people associated with the benefited from the computer system. जैसे कि मान के चलिए एक बड़ा सा फर्म है, ऑनलाइन का बिजनेस है, उसने क्या किया है, कुछ चीज़ों को सेल किया है, ठीक है। अब होता ये है ना कि लाइव में क्या होता है, लाइव का मतलब ये होता है ना कि चलता हुआ, मतलब कि चलता हुआ, जैसे कि यूट्यूब में क्या होता है कि समटाइम्स टीचर पढ़ा रहा होता है और उसमें क्या होता है कि लाइव मतलब कि कमेंट आते रहते हैं, ठीक है। सो ये क्या फीडबैक मिल रहा है एक तरीके से, यानी कि जो सिस्टम है उसको फीडबैक मिल रहा है, that is a live work, okay. ये चीज़ क्लियर हो गया ना आपको कंप्यूटर का एक छोटा सा पार्ट जो कि मैंने पिछले वीडियो में भी बताया था, और इसके बाद यहाँ पे भी मैंने एक इंट्रोडक्शन दिया है। इन दोनों का कॉम्पाइलेशन ही आपका एक बहुत ही अच्छा कंप्यूटर का इंट्रोडक्शन बन जाता है, ओके। ये चीज़ क्लियर हुआ आपको, ठीक है। जैसे मैंने पिछले वाले में बताया था डेटा वर्सेस इंफॉर्मेशन, डेटा क्या होता है और इंफॉर्मेशन क्या होता है। So you should know understand what goes in a computer data and okay. यहाँ पे मान के चलो, जैसे मैंने पिछले वाले वीडियो में सिंपली बता दिया था कि डेटा क्या होता है और इंफॉर्मेशन क्या होता है, ठीक है। सो uh, एक मिनट, यहाँ पे नहीं करूँगी मैं, इधर करती हूँ। ये है डेटा, यहाँ पे आपने डेटा डाला है, कुछ भी डाल दिया है, one two three one plus four one whatever. फिर यहाँ पे क्या होगा, प्रोसेसिंग होगा, ठीक है। प्रोसेसिंग होने के बाद यहाँ पे आपको क्या मिल जाएगा, आउटपुट मिल जाएगा। यानी कि आउटपुट में क्या हो सकता है, इंफॉर्मेशन ही होगा, ठीक है।
आउट में, आउटपुट में आपको क्या मिलेगा, इंफॉर्मेशन मिलेगा। ऑब्वियसली किसी ना किसी चीज़ का इंफॉर्मेशन मिलेगा ही। सो, यहाँ पे जो प्रोसेस हो रहा है ना, दैट इज अ प्रोसेस, तो इसी को क्या बोलेंगे, इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग साइकिल। ओके, ये क्योंकि एक साइकिल चल रहा है इंफॉर्मेशन, फिर आपने सोचा कि इसी इंफॉर्मेशन को और इन्हेंस करके मुझे और इंफॉर्मेशन चाहिए, तो आपने इसी इंफॉर्मेशन को डाला, उसके बाद आपको प्रोसेसिंग हुआ, फिर आपको आपके पास क्या मिल गया, इंफॉर्मेशन और बेहतर तरीके से। ठीक है, ये चीज़ आपको क्लियर हुआ ना? ठीक है, अब हम पढ़ेंगे इसके आगे का process, that is the characteristic of computer. So इसमें देखो क्या होता है ना कि कंप्यूटर का बहुत अच्छा एडवांटेज भी है, लेकिन समटाइम्स कुछ डिसएडवांटेज भी है। सो, यहाँ पे हम देखते हैं एडवांटेज क्या होता है। एडवांटेज में हमने देखा है speed, accuracy and high storage and reliability and versatile versatility. Okay, so speed यानी कि computer are much faster compare to human. Obviously computer में क्या होता है ना, आपने ना कुछ भी इनपुट डाला है, विद इन अ सेकेंड आपके पास क्या आ जाता है, आउटपुट आ जाता है। ठीक है, जितना दिमाग नहीं काम करता है ना हमारे इंसानों का, उतना क्या करता है ना कंप्यूटर वाला जो दिमाग होता है ना, बहुत जल्दी काम कर लेता है। इसलिए क्या बोलते हैं ना कि सुबह आपको योगा करो, ये करो, वो करो, कंप्यूटर जैसे तेज दिमाग हो जाएगा, बट ऐसा होता नहीं है समटाइम्स। बट कंप्यूटर का जो स्पीड है ना वो आ, मतलब बहुत ही मस्त है, मतलब शानदार जिसको कहते हैं। कोई सा भी टास्क अगर हम इसको देते हैं ना, विद इन अ मिनट ये, विद इन अ सेकेंड ये काम कर लेता है। फिर क्या है, एक्यूरेसी। एक्यूरेसी में क्या होता है कि आप कोई सा भी कैलकुलेशन देते हैं ना, वो एक्यूरेट बताएगा, यानी कि पॉइंट्स में भी दस डेसिमल आगे आपको उसके आगे का वैल्यू बता देगा। ओके, क्लियर हुआ ना ये चीज़। चलिए, हाई स्टोरेज, आप कंप्यूटर में बहुत सारे स्टोरेज, आप बहुत सारे इंफॉर्मेशन को भर सकते हैं, एक ही वेरी वेरी स्मॉल स्पेस में बहुत सारे इंफॉर्मेशन भर सकते हैं। ठीक है, reliability, computer immune unaffected to tiredness and obviously ये थकता नहीं है कभी। ओके, सब लोग थक जाते हैं, इंसान थक जाता है, बट कंप्यूटर नहीं थकता। आप इसको दिन रात चलाते रहते हो, थकता नहीं है। बट हाँ, इसको बैटरी चार्ज ज़रूर करना होता है, ठीक है ना। आप खाना खाते रहोगे, खाना खाते रहोगे, खाना खाते रहोगे, खाना खाते रहोगे, लेकिन है ना काम करते रहोगे फिर थक जाओगे आप। You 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 should you want some rest, long rest, like आपको सोने का मन कर जाएगा, ये करने का मन कर जाएगा, बट नहीं, कंप्यूटर को सोना वोना नहीं होता, बस उसको चार्ज देते जाओ, ठीक है ना। That is a reason. Weakness कभी नहीं आता इस इन सब चीज़ों में। फिर है versatile, computer can perform repeated, मतलब एक साथ में बहुत सारे ये काम कर सकता है, ठीक है।
आपको पता है ना, बहुत सारे काम कर सकता है। एक इंसान के सिर्फ दो ही हाथ होते हैं, वो दो एक साथ दो या तीन काम कर सकता है। बट इन कंप्यूटर में क्या होता है कि वो बहुत एक साथ बहुत सारे टास्क को परफॉर्म करने की क्षमता रखता है। ओके, डिसएडवांटेज में हम देखते हैं lack of decision making power. Obviously इसमें वैसा दिमाग नहीं है, जैसे बोलते हैं ना कि इमोशनल भावनाओं वाला, बोलते हैं ना इमोशनल भावनाओं वाला जो सेंस होता है वो नहीं है। बट हाँ, कैलकुलेशन के हिसाब से ये परफेक्ट है, बट हाँ समटाइम्स डिसीजन मेकिंग नहीं कर पाता है। अगर यहाँ पे आ, मान के चलो यहाँ पे आपने कुछ, यहाँ पे यहाँ पे मान के चलो आपने एक पेज खोल रखा है, ठीक है, और यहाँ पे भी आपने एक पेज ओपन किया हुआ है, ठीक है, इसमें आप काम कर रहे हो कर रहे हो, ये हुआ ही नहीं, कंप्लीट ही नहीं हुआ है, और ये आप इस पे भी कर रहे हो, इसमें आपने कमांड दे दिया डिलीट का, तो ये डिलीट ही कर देगा। अब वो ये नहीं बोलेगा कि भाई डिलीट मत करो, मेरा अभी काम, इसमें अभी काम ये नहीं हुआ है, आपको ये पूरा करना है, है ना। यहाँ पे आप डिलीट मारोगे ना, ये डिलीट कर देगा। कंप्यूटर के पास दिमाग नहीं होता है, डिसीजन मेकिंग पावर नहीं होता है, ठीक है। नेक्स्ट है आई क्यू ज़ीरो। ऑब्वियसली ये थोड़ा सा डम मशीन होता है, इसमें आई क्यू लेवल नहीं होता है, जिसको बोलते हैं ना एक आई क्यू, एक क्या बोलते हैं कि इमोशनल, ठीक है, ये सारी चीज़ें नहीं होती। बट हाँ एक सिस्टमेटिक पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत ही परफेक्ट है, ठीक है, ठीक है ना। हमें इसको बताना पड़ेगा, अगला स्टेप बताना होता है, अगला स्टेप बताना हो। ये अपने आप से है ना आईक्यू नहीं लगाता है कि आगे क्या करना है, नहीं, कुछ नहीं, वो अपने से कुछ नहीं करेगा, हमें उसको कमांड देना ही देना होता है। That is the disadvantage. Okay, clear हुआ ना ये चीज़, ठीक है। सो आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर ज़रूर करिए, सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल मत जाइए। और भी मैं पूरा फुल डिटेल कंप्यूटर का लेकर आऊँगी, जितने भी कंप्यूटर से रिलेटेड पूछे जाते हैं एग्जामिनेशन के एग्जामिनेशन में, वो सारा का सारा मैं यहाँ डिटेल कवर करूँगी। साथ में इसमें हम कुछ क्वेश्चंस भी लगाएंगे, एमसीक्यूज भी करेंगे, ठीक है ना। सो, तब तक के लिए thank you so much and बने रहिए मेरे साथ, ठीक है। Thank you.